तो गाइज आप सब कैसे हैं I hope आप सब अच्छे होंगे तो आज हम आप लोगों को अपना गार्डन टूर देंगे तो यह कुछ बकेट्स थी जिनको लोगों ने खरीदा था मार्केट से और इस पर लोगों ने पेंटिंग किया है वारी लाटकी आप देख सकते हैं अगर आपको कैसे लगा कमेंट बक्स में जरूर पताएगा और यहां पर छोटा सा एक बॉटल थी इसमें एक नाइनो क्लॉक लगाई है और इसमें हम लोगों ने एक हनी भी बिंट कर दी है और एक आलो नीमा का प्लांट है दूसरी वराइटी का और यहा चीली प्लांटे काफी हल्दी है आप देख सकते हैं कि यहां पर कुछ चीली प्लांट से हैं और यहां पर पिंगर का हविस्कस प्लांट है अब इसमें नहीं हुआ है वैसे तो पर्सों हुआ था इसमें कल बटाज नहीं हुआ कि और वैसे आज बत्ते हवा भी चल रही है आप दिख सकते हैं और यहां पर यह बुट थी नहीं हम लोगों ने पाटन में रखा यह लो ग्लू यह ब्लू अप देख सकते हैं इसमें बर्ड है राबिट्स और यह लोगों ने भृत नाकीम की जॉइंग पॉट पर की है आपको कैसे लगी यह बखते हैं तो यहां पर बंड होती है उसे अमने बखेट में भरके दख सकते हैं इसमें बखेट में फिल किया है और वो जो इसमें ऐसे यह रख लेए वो वूट का एक चोटा से पीज था इसमें लोगों ने इस बखेट यह पर दिया आप एक आप इच्छा भी लग रहा है दूर से यहां पेक एक अमरूत का पेड़ है चोटा सा अब देख सकते इसमें नियूल भी सो रही है आप एक यह लो कलर का बंच में वाला इसकस प्लांट है अब देख सकती यह फिच्छ ग्रूप कर रहा है यह यह लो कलो कर नॉर्मल जी बिसकस प्लांट है और यह पेक श्मेक रांट है यह कुछ हेल्दी मेरिगोर्ड प्लांट्स और इसके मों ने जो कटिंग के देख सकते हैं कितनी नियू लिप्स निकल देख सकते हैं और अभी इसमें भी नियू लिप्स भी निकल देख सकते हैं यह अमारे पास तीन पौदे बचे हैं और यहां पर एक चोटा ड़ा टैर्मिक का भी पौदा है अब जित सकते हैं एक बड़ा वाला मैंगो प्लांट्स और इस आड़ू के पौदे में भी नियू लीफ्स और नियू फ्लायर्स हो रहे हैं इसके फ्लायर्स बिल्कुल चेर अब देख सकते हैं कितने सुन्दर लग अब काफी सुन्दर और फ्रेश फ्लांट ही है यह पे इसकी चोटी सी बड भी रिखाती हो दिखें चोटी सी अब इसे भी दिखें और यह इसमें गोल में चुए है रटकरों की सारी और यह जैस्मीन का पौधा कि छोटे चोटे पॉट से इसमें को निमोजी बनाएं और कुछ नौर्मल पिंटी की है जैसे कैक्टस हुआ और यह स्टोन था में के पास पड़ा हुआ था इसके आउल बना दिया हम लोगोंने अपको आउल कैसे लगा कम रफ से जरू बताएगा चैनल पे नहाए तो चैन यह जो पॉधा था यह वैसे पूरा सुख गया था गर्मी में बट ठंडी में इसकी ग्रोथ हुई और इसकी कटिंग कर दी थी जिस होजे से इसमें नियू लिवस भी निकल रही है आपरी सिक्टेम यहां पे क्रोटन का पॉधा है जिसके पॉट पॉधा है जिसके पॉट यह सकी है आपिज पॉट को खैअ है उर सी ने हम लोगों जाए यलो और से प्रॉट की है है यहां के नुगके नने सफाई की था जाए 59 ज़ए झोरी छोटके चुटे चिली प्राइंस है और यह एक जट प्लांट था इसके पॉट पे हम लोगों ने छोटा सा प्यारा सा आउल बना दिया और यह अलो नीमा और यह जो अप्राजीता था यह पूरा सूप गया है इसमें इसके सीड्स बचे हुए हैं इसमें भी इस गुलाब के पौदे में खाट डालने हम लोगों क तो इसका भी वीडियो का हम लोग आपके साथ शेयर करेंगे लाइक के लिए काफे इच्छा भी है और यह कुछ वाइट रोजेस आप देख सकते हैं यह मीनी रोजेस इसमें भी अभी मतलब लीफ मतलब वह बर्ड निकल रही हैं इसके पॉट पे भी हम लोगों ने पेंट आप अलो वीरा काफी घंड हुआ है इसमें अब दिख सकते हैं अब दिनिया इसमें टमाटर भी हो रहा है अब दिख सकते हैं छोटा चुटे प्लार्ड आ गये हैं यहां का जो गार्डन वुसमें वह सरी तुलसी थी जो की सूख गई छोटा सा ओरेंज का पॉधा है अब यहां पुलाइं अब बिख सकते हैं अब यहां पर थोले में अपर वाव फ्टैग यहां पार टमाटर भी वेए थे सकते हैं यहां पर नेकले डाल्स पर देख लिखकें चुम लोगें सक प multip cosa और को आप लिज निदा को रषम Marson यह पर गार्लिक भी वह इसकी भी ग्रोथ काफ एची हो यह मिर्ची है इसकी बीड़ोथ चीह है यह सोया कपौधा है यह सोया है यह सारे ओनियंग है इसकी वेल नोगे कटिंग कर दी तैसके यह काफ यदे सकता है आप देख सब्जिक काफ है उपिछ ग्रोथ हुई है आज की वीडियो आपको कैसे लगी ड्रॉक्ट आज दो बते हैं और थेंक्यू फर वाचिंग इस वीडियो बाय बाय गाईज जाप यहाप करने है १ुरिह की पो फ्लाजे, अदेक ते, पावब गाईस